वायलेंस का शिकार विक्टिम या सर्वाइवर हॉस्पिटल जाता है तो अभी भी ये डिसाइड होता है कि मर्द इलाज करेगा या औरत?
बिल्कुल, एक डॉक्टर होता है और एक लेडी डॉक्टर होती है। भाई डॉक्टर से पहले आपको लेडी लगाने की क्या ज़रूरत है? हमेशा मेल वार्ड में ख्वाजा सरा आती है हमारी, तो सारे बौखला जाते हैं क्योंकि वो कह के मार मार के हंसे तो कहती कि बाहर एक आदमी आया उसने नेल पॉलिश लगाई हुई है।
उस शनाख्त को एक्सेप्ट करना तो ये आसान था।
बिल्कुल बड़ा फन बच्चा है, बड़ी प्यारी बातें करते हैं, बड़े मज़े की नस्वानियत है इसके अंदर। The day they found out कि जी ये तो ट्रांस है, इसके ऊपर तो बाकायदा अटैक हुआ है और उस गैंग ने किया जो स्टॉक करके हंट करते हैं ट्रांस लोगों को, तो फिर सडनली सारी सिंपथीज और एम्पथीज सारी डिसअपियर होना स्टार्ट हो गई।
आपने ऑल बॉयज़ स्कूल से तालीम हासिल की थी, तो वहाँ पर एडजस्टमेंट कितना मसला होती थी?
कि उस वक्त पहली दफ़ा जो मुझे अंग्रेज़ी में अपने लिए लफ्ज़ मिला कि मैं कौन हूँ, चालीस मेरी उम्र के बच्चों ने मुझ पर हंसना मुनासिब समझा, इंक्लूडिंग द टीचर, वो भी उनको रोक नहीं पाए कि जब एक खुसरा आ गया स्कूल में तो अब तो मजाक उड़ेगा ना। लेकिन उस बॉयज़ कॉलेज में जहाँ बहुत से लोग मुझे अंडरस्टैंड नहीं कर रहे थे, वहाँ विदाउट एनी नॉलेज मुझे सपोर्ट करने वाले भी काफ़ी मौजूद थे। हमारे वक्त में एक ही गाली होती थी, खुसरा।
अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं जेंडर टॉक्स और मैं हूं najia ashar. सिनफ़ी तशद्दुद, जेंडर बेस्ड वायलेंस की जब जब बात होती है ख़वातीन का ज़िक्र आता है और ख़वातीन पर होने वाला जो जुल्म है, सितम है, जो तशद्दुद है, उसका ज़िक्र ज़रूर होता है। लेकिन हमारे ही दरमियान एक ऐसी सिन्फ़ भी है जिसे हमारे माशरे में अपनी शनाख्त के लिए दरबदर होना पड़ता है, हैरेसमेंट का निशाना बनती है, तज़हीक का निशाना बनती है और उसके साथ साथ जुल्म और तशद्दुद तो जैसे किस्मत में लिख दिया गया। ये है ख्वाजा सरा कम्यूनिटी। Pakistan उन बारह ममालिक में शामिल है जहां ख्वाजा सराओं को एक अलग से शनाख्त दी जाती है, लेकिन ये जो शनाख्त है ये शनाख्त सिर्फ शनाख्ती कार्ड की हद तक महदूद होती है। Pakistan में बसने वाले ख्वाजा सरा कम्यूनिटी, इसके जो चौंसठ फ़ीसद है वो पंजाब में मुकीम है और पंजाब में पिछले सात साल का डेटा अगर हम उठा कर देखें तो पंजाब में ही तेईस ख्वाजा सरा हैं जिनको बेदर्दी से कत्ल किया गया और इसके अलावा इस कम्यूनिटी को जुल्म सितम का निशाना बनाया गया। सबसे ज़्यादा जो केसेस हैं वो रावलपिंडी से रिपोर्ट हुए हैं। तो ख्वाजा सरा कम्यूनिटी को किस तरह से तशद्दुद से बचाया जाए, इंसाफ तक रसाई किस तरह से मुमकिन हो, जो कवानीन मौजूद हैं उन कवानीन की इम्प्लीमेंटेशन किस तरह से की जाए, आज की जेंडर टॉक्स में इसी पर बात होगी। हमारे स्टूडियोज़ में जो हमारी गेस्ट हैं जिन्होंने हमें ज्वाइन किया है उनका तारुफ मैं आपसे करा दूँ। ट्रांसजेंडर राइट्स एक्टिविस्ट हैं dr Mehrub Moiz मुझे ज्वाइन कर रही हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर Mehrub.
Thank you so much.
ये जब भी हम जेंडर बेस्ड वायलेंस की बात करते हैं तो एक तो हम जाते हैं कि जी एक सिन्फ़ नाज़ुक है, ख़वातीन सबसे ज़्यादा मुतासर हो रही होती है, लेकिन ट्रांसजेंडर्स जो होते हैं उनके ऊपर तो बात करना भी बड़ा मुश्किल होता है। क्या चैलेंजेस हैं जो आप फेस कर रही होती हैं?
एज एन इंडिविजुअल मैंने जो चैलेंजेस ज़्यादा फेस किए हैं उनका ताल्लुक मेरे ख्याल से मेरी एडल्टहुड के अंदर है।
हाँ।
बिकॉज़ बचपन में छोटे होते तो आपकी बहुत सी बातें निकल जाती हैं। There is a lot of violence that happens on people during childhood, no doubt about that, but luckily for me, मैं लकीली इसे कहती हूँ, growing up I had autism.
हाँ।
मुझे एस्पर्जर सिंड्रोम है, मुझे ऑटिज्म है। This is something that very few people know about. और एस्पर्जर्स की खासियत होती है कि हम लोगों की सोशल क्यूज़ बड़ी वीक होती हैं। बहुत से लोग समझ जाते हैं कि एक जगह का मूड कैसा है, यहाँ पे क्या चल रहा है, यहाँ के क्या नियम है, यहाँ के क्या असूल हैं। पीपल विद एस्पर्जर्स उनको बहुत जल्दी समझ नहीं आती, तो उनको एक्चुअली एफर्ट डालनी पड़ती है सिर्फ एक जगह के कस्टम्स और सोशल रूल्स को अंडरस्टैंड करने की कि टांगे कैसे रखनी है, किस लहजे में बात करनी है, पहले किसको सलाम करना है, फिर किसको सलाम करना है।
हम्म।
दिस वेरी बेसिक थिंग्स जो फंडामेंटल होती हैं। So growing up as a trans child particularly आप यस बचपन से पता था, सबको ही पता था।
ट्रांस चाइल्ड ये आपको पता चला?
लाइक मेरी तो जी जी everybody knew about me and my family was very nice.
घर में भी सबको पता था?
सख्ती होती थी मगर उतनी ही सख्ती होती थी जितनी आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। Pakistan के एक पिदर सराना माशरे के अंदर मर्दानगी को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है।
बिल्कुल।
और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि आपका जो चाइल्ड है, खसूसी तौर पर वो चाइल्ड जिसको आपने दस्तावेज़ात पे मेल असाइन किया हुआ है, वो मेल बिहेवियर एग्जिबिट करे।
हाँ।
लेकिन अगर वो मेल बिहेवियर एग्जिबिट ना करे नंबर वन, और फिर प्यूबर्टी के बाद, पर्टिकुलरली प्यूबर्टी के बाद बाकी सबकी मेल डेवलपमेंट हो जाए और आपकी स्टॉल हुई हुई हो, तो एक बहुत बड़ा एंग्जाइटी का एक्स्ट्रा और सोर्स होती है।
वो जो एक्सेप्टेंस होती है, क्योंकि माशरे की एक्सेप्टेंस तो बाद में आएगी, पहले तो घर वालों की तरफ से और उस शनाख्त को एक्सेप्ट करना, तो ये आसान था?
हम्म। हम्म। बिल्कुल। मैं ये समझती हूँ कि it was very easy for my family to come to terms with my trans identity, much easier.
आप खुशकिस्मत।
इसके अलावा जो बाकी प्रॉब्लम्स थे उनके साथ कोप करना उनके लिए ज़रा ज़्यादा डिफ़िकल्ट था।
वो बाकी प्रॉब्लम
फॉर एग्जांपल नाइनटीन सितंबर 2021 को मेरे ऊपर एक बीला अटैक हुआ। एक ऑर्गेनाइज्ड गैंग है, karachi और Peshwar में बहुत कॉमनली ऑपरेट करता है, इसके अलावा बाकी शहरों में भी पाया जाता है, लेकिन karachi में बहुत स्ट्रॉन्ग है।
हम्म।
और ये पर्टिकुलरली ख्वाजा सराओं को, ट्रांसजेंडर्स को हंट डाउन करते हैं। आ, उनका एक उनके अंदर जिनसी तनव्वो का वो शिकार है किसी तरह से, जिसके अंदर एक तरफ से उनको रग़बत भी है, जिनसी रग़बत भी है ख्वाजा सरा अजसाम की तरफ, अफराद की तरफ, लेकिन साथ ही में वो इस जिनसी रग़बत का इजहार मुतशद्दिद तरीक़ों से करना चाहते हैं।
हम्म।
इस पर अभी मैंने एक रिसर्च भी कंक्लूड किया है साउथ एशियन प्रोग्राम के लिए, उससे भी वाली बात निकल के सामने आई है। तो सितंबर 19 2021 को there was a targeted attack and attempted gang rape and abduction which I survived by the way. लेकिन उससे बचने के लिए मैंने फ़ोन कॉल किया अपने चाइल्डहुड फ्रेंड को, who is an assistant commissioner, और उसने पुलिस को इतला की।
एट व्हाट एज? क्या उम्र होगी आप?
This was this was two years ago, so मैं एडल्ट थी, यानी कि I was 29 at that particular time, and this when it got home they were This jilted them कि ये क्या हो रहा है।
20।
अभी रिसेंटली जो मेरे साथ हुआ है, जो मुझे बहुत ज़्यादा ऑनलाइन ट्रांसफोबिया फेस करना पड़ा है, लेकिन आप यकीन माने कि सोशल मीडिया मेरे वालिद साहब स्क्रॉल कर रहे हैं, मेरी वालदा स्क्रॉल कर रही हैं, और उनकी नज़रों के आगे से इस्लामिक पेजेस का स्पॉन्सर्ड एड गुजरे जो कि मेरे ख़िलाफ़ है, मेरी तस्वीर के साथ, कि ये पहले मर्द होता था और अब इसने जिन्स तब्दील करा के जादू की छड़ी से ये बिल देखें ऐसा हो गया है।
हाँ।
ये एक चीप कंपैरिजन है ना।
और ये ऑनलाइन वायलेंस फिर फिजिकल वायलेंस की तरफ जाता है।
फिजिकल वायलेंस हो चुका हुआ है, ऑनलाइन वायलेंस अब स्टार्ट हो चुका हुआ है। और इस ऑनलाइन वायलेंस के बाद हुआ ये कि some members of this Islamic party, they made their way to my mom and dad with video cameras and they said कि आपको टेस्टिफाई करना होगा कैमरे के ऊपर कि ये ख्वाजा सरा नहीं है, ये ट्रांस नहीं है, आपके बच्चे ने ये लड़का है और ये अमेरिकन फंडिंग लेके और जूइश फंडिंग लेके लड़की बना है।
ये तो बहुत आसान होता है ना किसी के ऊपर अमेरिकन एजेंट का इल्ज़ाम लगा देना।
एंड लाइक how ridiculous. यानी कि आप गौर करें कि एक आपका मुआशरा जहाँ पे आप मर्दों के और औरतों के इंडिकेटर्स उठा के देखें।
हाँ।
मैंने भी जब तक मुआशरे को ये वाली बात नहीं बताई हुई थी कि मैं ट्रांस हूँ या मैं ख्वाजा सरा हूँ और एक मर्दाना रूप में मैं ज़िंदगी गुजार रही थी, सब बड़े खुश थे। उनको मेरी नाजुक कलाइयाँ भी पसंद आ रही थी, उनको मेरी पियर्सिंग्स भी अच्छी लग रही थी, टैटूज़ भी अच्छे लग रहे थे, कहते थे बड़ा फ़न बच्चा है, बड़ी प्यारी बातें करते, बड़े मज़े की नस्वानियत है इसके अंदर। The day they found out कि जी ये तो ट्रांस है, इसके ऊपर तो बाकायदा अटैक हुआ है और उस गैंग ने किया जो स्टॉक करके हंट करते हैं ट्रांस लोगों को, तो फिर सडनली सारी सिंपथीज और एम्पथीज सारी डिसअपियर होना स्टार्ट हो गई। नंबर थ्री, मेरे ऊपर एक टारगेटेड अटैक स्टार्ट हो गया रिलीजियस बॉडी की तरफ से, बिकॉज मैं हमेशा से एक लेफ्ट विंग पॉलिटिकल एक्टिविस्ट रही हूँ।
सही।
मैं हमेशा एक प्रोग्रेसिव Pakistan के लिए कोशिश करती रही हूँ और आइंदा भी करती रहूँगी। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो हाथ पे हाथ धर के घरों के अंदर बैठे रहते हैं। अगर मैं कहीं गैर मुनसिफाना सलूक देखूँगी, अगर मैं कैपिटलिज्म के ख़िलाफ़, मैं जेंडर इनजस्टिस के ख़िलाफ़, क्लाइमेट इनजस्टिस के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाना सकती हूँ तो मैं उठाऊँगी, और इन तमाम चीज़ों के ख़िलाफ़ हैं मौलवी हमारे।
हाँ। अच्छा मेहरब, क्योंकि आप आवाज़ उठाती हैं, क्योंकि आप, आप आउटस्पोकन हैं, तो ज़ाहिर है आप पर तनकीद भी ज़्यादा होती है।
बिल्कुल।
लेकिन एक दूसरी तरफ आप तालीम याफ्ता हैं, आप एक प्रिविलेज क्लास से हैं, आपके पेरेंट्स ने बहुत बहुत मुश्किल नहीं की, आसानी से आपको तस्लीम भी कर लिया, आपकी शनाख्त को भी तस्लीम किया और आपके लिए खड़े भी होते होंगे यकीनन। लेकिन वो ख्वाजा सरा कि जो तालीम याफ्ता भी नहीं है, जिनके पास ये वॉइस भी नहीं है, जो मेहरब की तरह सोशल मीडिया पर जाकर फाइट भी नहीं कर सकते, उनके साथ जो सलूक होता है क्या वो मुख्तलिफ होता है?
बहुत मुख्तलिफ। मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो बहुत डिफरेंट है बाकी ट्रांस पीपल से, क्योंकि मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस के अंदर जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे पास एक गॉड गिफ्टेड, मैं क्वालिटी कहूँगी, बहुत से लोग इसको डिसेबिलिटी समझते हैं ऑटिज़म की, मेरे पास ये थी तो मैंने बचपन में ही बैठ के ना जर्नल्स पे अपने फार्मूलाज तैयार कर लिए हुए थे।
हम्म।
आप यकीन माने मैं ट्वेंटी नाइन ईयर्स की एज तक जिस तरह से मैंने ज़िंदगी गुजारी है, most of it I had planned twelve years ago while I was still a teenager. उसकी वजह ये नहीं है कि मेरे पास तालीम तक रसाई थी, मेरा भी ताल्लुक एक बहुत हम्बल फैमिली से है, मैं हज़ारा से बिलोंग करती हूँ।
हमने एब्जेक्ट पावर्टी अगर नहीं गुजारी तो हमारा ताल्लुक मैं अपर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास में नहीं कहूँगी, हमारा ताल्लुक उससे भी नहीं था। uh, अभी तक my parents live on rent, they don't have a house of their own. So मेरा ताल्लुक Pakistan की उस क्लास से है उन्होंने सारी उम्र स्ट्रगल किया है, स्ट्रगल करके उन पैसों से अपने बच्चों को पढ़ाया है। बच्चों को भी इस बात का अंदाज़ा था कि हम पे बहुत इन्वेस्ट किया जा रहा है, तो वो जहाँ जहाँ स्कॉलरशिप्स ले सकते थे उन्होंने लिया है। The last fees that my parents paid of mine was my fifth class की फ़ीस, क्योंकि उसके बाद मैं सेवन्थ का एंट्री टेस्ट ट्वेंटी थर्ड मेरी पोजीशन आई थी और मुझे फुल स्कॉलरशिप मिली थी। मेडिकल कॉलेज में मेरिट पे सेलेक्ट हुई थी और क्योंकि मैंने एंट्रेंस टेस्ट टॉप किया था अपने सेंटर से तो मेरे पास चीफ मिनिस्टर की एक्सेलेंस स्कॉलरशिप थी, तो मैं डॉक्टर स्कॉलरशिप पे बनी हूँ।
ग्रेट।
उसके बाद मैंने मास्टर्स की अमेरिका से, मेरे पास फुल ब्राइट स्कॉलरशिप थी जो कि मुझे स्टाइपेंड भी दे रही थी। So I have funded myself through my intelligence and through my grit, यानी कि मैंने इतनी एफर्ट किया है, इतनी एफर्ट किया है कि जब कोविड हिट हुआ और मैंने कोविड में फ्रंट लाइन पे जाके काम किया और उस पर मुझे अवार्ड भी मिला, by the time it was over मैं बर्न आउट होके ख़त्म हो चुकी थी, बर्न आउट हो चुकी थी, क्योंकि मैं बारह साल की उम्र सर्वाइव कर रही थी।
ये ये तो सारी मेहनत है। आप एक तरफ सरवाइव करने के लिए आ, जो अर्न करना है वो भी खुद कर रही हो, फिर आपने जो है वो मेहनत करके स्कॉलरशिप्स हासिल की, अपने अपने आप को तालीम के जेवर से आरास्ता किया। लेकिन बर्न आउट होना तो चले एक काबिल बर्दाश्त चीज़ है ना कि आपने कर लिया, उस उसका आपको बहुत बड़ा इनाम भी मिला है। लेकिन ये जो लोगों के रवैये होते हैं और जो ये जो अटैक्स, बहुत कोऑर्डिनेटेड अटैक्स हैं, ये कितने मुतासर कर देते हैं? कभी ऐसा महसूस हुआ कि नहीं मेरा बहुत हो गया, बहुत फाइट कर ली?
बहुत दफ़ा वो बहुत गिल्ट हुई है महसूस करके, बहुत गिल्ट हुई, बिकॉज मैं Pakistan में क्यों।
हाँ।
दो हज़ार बीस में मेरी मुझे सिक्सटी परसेंट फंडिंग मिल चुकी हुई थी डॉक्टोरल परसू करने की, और उन्होंने फोर्टी परसेंट भी कहा था कि आप आए, आप पहुँचो तो सी बेटा, मिल जाएगी तुम्हें बहुत आराम से। um, मुझे वर्ल्ड बैंक से जॉब की ऑफ़र थी। आई वॉज, मेरी फैमिली के कुछ अफराद हैं जिन्होंने इमिग्रेट कर लिया अब अमरीका, वही टिपिकल जो कहानी थी, शादी करके चले गए वहाँ पर जाए कारोबार बसा लिया और बस रुक गए किसी तरीके से, क्योंकि Pakistan में तो कुछ आपको मिल नहीं रहा, पर्टिकुलरली एज वुमेन it's very difficult responsibility.
बस एक अच्छी ज़िंदगी गुजारनी है। आप क्यों Pakistan आई?
मैं Pakistan की वाहिद ख्वाजा सरा फुल ब्राइट स्कॉलर हूँ, मैं Pakistan की वाहिद एम पी एच हूँ। अब तक अब तक रिसेंटली अंदर कम्युनिटी के अंदर हम कहते थे कि हमारी वाहिद डॉक्टर भी है, लेकिन ऑफकोर्स मैंने मेल गेटअप के अंदर अपनी डिग्री हासिल की थी, तो मैं वो एजाज़ नहीं लेना चाहती। लेकिन बहुत थोड़ी चीज़ें, और मैंने अपनी थीसिस अपनी कम्युनिटी के ऊपर की थी जिसमें मुझे गोल्ड मेडल मिला था अमेरिका में, बेस्ट थीसिस अवार्ड। सो मुझे हमेशा से वाली बात रही हुई है कि my community has been there for me, I also have to be there for my community. एक बहुत ब्यूटीफुल रिलेशनशिप है Pakistan की ख्वाजा सरा कम्युनिटी का हमारा अपनी कम्युनिटी के साथ, हम इसको बहुत सेक्रेड एक रिलेशनशिप है।
ये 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 जो ये जो रिलेशनशिप है ना, इसकी आ, जो खूबसूरती वो नज़र भी आती है क्योंकि आप लोग एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए नज़र आते हो। अब इस कम्युनिटी को यकीनन आपकी ज़रूरत है। जितने अटैक्स हो रहे होते हैं ख्वाजा सराओं पर, जितने रेप हो रहे होते हैं, वायलेंस हो रहा होता है, ज़ख्मी किया जाता है, मार दिया जाता है, फिर वो जब अब जैसे अलीशा का केस मुझे बहुत याद आता है, क्योंकि आपका ताल्लुक भी मेडिकल फील्ड से है, तो जो मेडिकल फैसिलिटीज़ होती हैं, अगर उस तरफ हम आ जाएं कि वो किस तरह से प्रोवाइड की जा रही होती हैं, कि अभी भी ये मसले मसले मसाइल आप लोगों को फेस करने पड़ते हैं आपकी कम्युनिटी को, कि अगर कोई ज़ख्मी या अगर कोई वायलेंस का शिकार विक्टिम या सर्वाइवर हॉस्पिटल जाता है तो अभी भी ये डिसाइड होता है कि मर्द इलाज करेगा या औरत?
बिल्कुल, अभी तक ये प्रॉब्लम्स हैं। और ये बहुत अफसोस की बात है कि वो तमाम शोबे जिन शोबों का कोई जेंडर नहीं होना चाहिए, हमने Pakistan में उनको भी जेंडर्ड कर दिया है। एक डॉक्टर होता है और एक लेडी डॉक्टर होती है। भाई डॉक्टर से पहले आपको लेडी लगाने की क्या ज़रूरत है?
उसके साथ तो मेल नहीं लग रहा।
कभी आपने लिखा gentleman doctor, gentleman doctor Mohammad Moiz, तो कभी भी आपने नहीं सुना, तो फिर लेडी dr Mehrub Moiz Awan क्यों?
हाँ।
तो ये जेंडर तो हमेशा कर दिया जाता है। और अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ किसी तरह की बिहेवियरल ट्रेनिंग डॉक्टर्स को नहीं दी जाती। आप उनको मेडिकल कॉलेज के अंदर डाल देते हो, स्टफ़ उनके दिमागों में क्रैम करते रहते हो, वो सिर्फ मेडिकल लिटरेचर पढ़ते रहते हैं और सडनली आप उनको उठा के हॉस्पिटल में लगा देते हो। आपने उनको रेशल बायसेस दूर करने की कोई ट्रेनिंग नहीं दी। इनफैक्ट आप उनको रेशल बायस हॉस्पिटल में सिखाते हो, क्योंकि डॉक्टर्स को जो रेशल बायसेस हैं कुछ रेसेस को लेकर कि जी वो नस्ल वाले तो होते ही ऐसे हैं। हमारे इलाके में कोहिस्तान के लोगों के बारे में ये कहा जाता था कि वो तो गंदे लोग आते हैं, उनसे बदबू आ रही होती है, पूरा वार्ड खाली करना पड़ता है। आपको औरतों के बारे में कहा जाता है साइकेट्री के अंदर के ड्रामे करती हैं, ये झूठी के अपने ऊपर जिन तारी कर लेती हैं, बस सास के उससे भागना होता है। आ, आपको बच्चों के बारे में ये कहा जाता है और ट्रांस के बारे में तो आपको कुछ कहा ही नहीं जाता, वो इतने इनविजिबल है। तो जब एक ट्रांस आपके वार्ड के अंदर वॉक इन करता है, और हमेशा मेल वार्ड में आता है, हमेशा मेल वार्ड में ख्वाजा सरा आती है हमारी, तो सारे बौखला जाते हैं। मुझे याद पड़ता है मेरा मेडिसिन का हाउस जॉब चल रहा था और बहुत लाइक है, मेरी क्लास की टॉपर थी, वो अंदर आई हंसते हुए, उसने मुझे बोला कि जाओ तुम्हारी टाइप का इंसान आया बाहर। और क्योंकि वो मेरी कम्युनिटी से थी जो ख्वाजा सर आई थी, तो मुझे वो ज़बान बोलनी आती है, हमारी एक सीक्रेट लैंग्वेज होती है। तो मैंने अपनी लैंग्वेज में फ़ारसी चांट के अंदर जो ख्वाजा सराओं की ज़बान है उसकी पूरी मेडिकल हिस्ट्री ली और अपने सुपरवाइज़र को दिखाई, and he was in shock. उसने बोला कि how did you talk to her, तुमने ये तो अनपढ़ है, तो जाहिर तुमने इससे बात कैसे कर ली?
हाँ।
मैंने उसको बोला सर क्योंकि हमारी कम्युनिटी की अपनी एक ज़बान होती है।
तो अब अब यहाँ पर ये सवाल होता है कि अगर वो ज़बान बोलने वाला वहाँ पर मौजूद नहीं होता तो उस पेशेंट का क्या होता?
कुछ भी ना होता, हंसते रहते हैं, आपके टॉपर्स हंसते रहते हैं। वो उसका क्योंकि वो कह के मार मार के हंसते तो कहती कि बाहर एक आदमी आया उसने नेल पॉलिश लगाई हुई है। सो what, सो what,
अगर उसने नेल पॉलिश लगाई है तो उसका दर्द और उसकी तकलीफ नज़र नहीं आ रही।
नहीं, क्योंकि हमने जेंडर की बुनियाद पर जज करना है और हम इस जजमेंट को प्रमोट करते हैं। अभी भी आपको जितना ऑनलाइन ट्रांसफोबिया Pakistan में नज़र आ रहा है होते हुए हमारे ख़िलाफ़, ये जाहिल अफराद नहीं कर रहे, ये पढ़े लिखे अफराद कर रहे हैं। पढ़े लिखे अफराद हैं जो स्कूलों में गए हैं, जो मेल कॉलेज और गर्ल्स कॉलेज में गए हैं, जो मेल सेक्शन और female section of the class के अंदर बैठते हैं, जो मेल टॉयलेट और फीमेल टॉयलेट इस्तेमाल करते हैं। Pakistan की जो सत्तर फ़ीसद आबादी है जिसका ताल्लुक इस क्लास से नहीं है, जिनके पास बाथरूम अवेलेबल नहीं है, एजुकेशन की फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, उन्होंने उसी बस में सफ़र करना होता है, वो उसी खोते गाड़ी पे बैठ के जाते हैं। उनके लिए मर्द और औरत के अंदर इतना फ़र्क नहीं है बिकॉज़ उनकी माँ भी हारी है, उनका बाप भी हारी है, माँ भी मजदूरी करती है, बाप भी मजदूरी करता है। ये जो आपका अपर मिडिल क्लास एलीट तबका है, जिसको बचपन से मेन सेक्शन और विमेन सेक्शन करके चीज़ें ऑफ़र की गई हैं, उसके लिए ये बात ज़्यादा मज़ाहिया है जब वह ख्वाजा सरा को देखता है। मेरे साथ ये मजाक हो चुके हैं, हर किसी के साथ ये मजाक हो चुके हैं, अभी तक होते हैं।
आपने आपने ऑल बॉयज़ स्कूल से तालीम हासिल की थी, तो वहाँ पर एडजस्टमेंट कितना मसला होती थी?
2012 में पहली दफ़ा या या इनफैक्ट मेरी जब बायो की क्लास हो रही होती थी तब तो हमारे पास अल्फाज या ट्रांसजेंडर की टर्म भी नहीं आई थी।
और क्या, क्या क्लास को पता था?
मैंने तो गे की टर्म भी मेडिकल कॉलेज में जाके सुनी है।
अच्छा।
You know I am like मेरे 2002 से 2008 तक मेरी स्कूलिंग गई in an all boys school, तब ये टर्म्स नहीं होती थी, शायद आपने भी ना सुनी हो, ये अब जाके पॉपुलर हुई है, ज़रा मॉडर्न टर्म्स है, लोगों ने टीवी इंटरनेट से सीख ली हैं तो आ गई हैं।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होती थी। थोड़ा सा सीखना शुरू कर दिया है।
हमारे वक्त में एक ही गाली होती थी, खुसरा,
ये यही होता था, हमने भी यही सुना था, या हिजड़ा का आ जाता था या कुछ
या और ये ही थपेड़ा आपके मुंह पे बचपन से मारा जा रहा होता था। मैं प्री मेडिकल में थी और हमारी ऑल दो बोर्ड सिस्टम था, लेकिन उसमें जो एंडोक्रिनोलॉजी हार्मोन्स वाला पोर्शन होता है वहाँ पे X X Y Klinefelter syndrome का जिक्र होता है।
हम्म। हम्म।
और आठवीं जमात में आप पहली दफ़ा पढ़ते हो, फिर दसवीं में पढ़ते हो, फिर बारहवीं में पढ़ते हो। और मुझे अभी तक याद है कि वो एक दफ़ा आठवीं में, क्योंकि मेरे साथ ये हुआ था कि जब वो पढ़ाया गया, जब टीचर ने वो किसी को खड़ा किया रीडिंग करने के लिए और वो रीडिंग कर रहे थे तो सब रुके और उन्होंने मेरी तरफ मुड़ के इशारा किया and they all started laughing. By the way मुझे क्लाइनफेल्टर नहीं है, हालांकि मुझे क्लाइनफेल्टर है भी नहीं, you know, so so odd कि उस वक्त पहली दफ़ा जो मुझे अंग्रेज़ी में अपने लिए लफ्ज़ मिला कि मैं कौन हूँ, मैं कौन हूँ, वो इसलिए मिला क्योंकि मेरी बायो की क्लास में चालीस लोगों ने, चालीस मेरी उम्र के बच्चों ने मुझ पर हंसना मुनासिब समझा, इंक्लूडिंग द टीचर, वो भी उनको रोक नहीं पाए
hmm. हाँ, और उनको भी नहीं पता होगा इतना ज़्यादा,
कि वो क्या करें क्या ना करें। उनको उनके लिए नॉर्म है कि जब एक खुसरा आ गया स्कूल में तो अब तो मजाक उड़ेगा ना। ये अंडरस्टूड है, ये बिल्कुल ये बात अंडरस्टूड है कि ये तो होगा, हमने बर्दाश्त करनी है।
और उसको रोकने वाला कोई नहीं। और और उसकी वजह शायद ये है कि उसको रोकने का तरीका नहीं पता।
अब जो एक दो तीन फ्रेंडली टीचर्स होते हैं उनकी आंखों में आपको नज़र आ जाता है। मेरे ख्याल से एक रूह की एक मिठास होती है।
हम्म।
जो मेरी तरह के रूहानी लोग होते हैं, हम तो लोगों की रूह की मिठास पहचान जाते हैं। तो अगर मेरे साथ कोई मसला हो, फॉर एग्जांपल मैं सेवन्थ क्लास में ही थी और सेकेंड ईयर के तीन चार लड़कों ने मेरे साथ क्या करने की कोशिश की मुझे भी पता नहीं है। मैं लेकिन खिड़की से भाग गई, छुट्टी हो चुकी थी, क्लासरूम खाली था, और मैं अपने इंग्लिश के सर के पास गई रोते हुए कि मुझे नहीं पता मेरे साथ ये होने लगा था। मेरी ग्यारह साल उम्र थी, तब टीवी शीवी ये चीज़ें नहीं थी, हमें नहीं पता
चाइल्ड अब्यूज़ का तो पता ही नहीं
कि रेप भी कुछ होता है, ये कुछ होता है। मुझे सिर्फ इतना पता था कि ये कुछ गलत होने लगा है मेरे साथ और मुझे भागना है। और मैं भागी हुई, मैंने जाके अपने इंग्लिश के सर को बताया और अगले दिन उन इंग्लिश के सर ने सीढ़ियों के ऊपर सबके सामने उन लड़कों को बेंड डाउन करके चार सोटियाँ तोड़ी उनके ऊपर।
बॉयज़ कॉलेज था, मिलिट्री थीम थी, तो वो तोड़ी जा सकती थी। वो दिन और आज का दिन लड़कों लड़कों ने मेरी तरफ मुड़ के भी नहीं देखा।
लेकिन ये कितनी खुशकिस्मती की बात है कि आपको इतने अच्छे लोग मिल गए, वरना हाँ वरना इस तरह के जो वाक़यात जो आमतौर पर चाइल्ड अब्यूज़ के हमारे इर्द गिर्द हो रहे होते हैं, वहाँ पर बचाने वाला कोई नहीं होता।
मेरे प्रिंसिपल थे, वो बहुत सपोर्टिव थे। कोई नहीं होता, कोई बहुत से वाक़यात हैं जिनमें मैं नहीं बच पाई, लेकिन मेरे प्रिंसिपल थे जब मैंने ज्वाइन किया, जो कि बहुत सख्त थे।
तो ये ये, ये बड़ी खुशकिस्मती थी। हाँ।
अभी उनका पिछले हफ्ते मुझे मैसेज आया कि मैंने तुम्हारा नंबर तलाश करने की बहुत कोशिश की बिकॉज तुम मेरे एक बहुत ब्राइट स्टूडेंट हुआ करते थे और मुझे बचपन से पता था कि तुम स्पेशल हो, तो मैंने तुम्हें हमेशा प्रोटेक्ट किया and he used to protect me, that's quite true. और मुझे भी रिसेंटली पता चला है तुम्हारी ट्रांजिशन जर्नी का और तुम्हारे नए नाम का, and I just wanted to send you all the love कि और मुझे बहुत खुशी है तुम्हें देख के। मेरे उर्दू के टीचर आमिर सुहेल साहब, ही वॉज वेरी सपोर्टिव। जब मैंने उनको बताया ही वॉज वेरी सपोर्टिव। और uh, मारे भी पड़ी है मुझे बहुत, मेरे साथ मुझे वो नहीं हो कि प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट मिली हो, मैंने डंडे भी बहुत खाए हैं। लेकिन उस बॉयज़ कॉलेज में जहाँ बहुत से लोग मुझे अंडरस्टैंड नहीं कर रहे थे, एक छोटे से शहर में पहाड़ों के बीच में, वहाँ विदाउट एनी नॉलेज मुझे सपोर्ट करने वाले भी काफ़ी मौजूद थे।
आप अपनी कम्युनिटी से कनेक्टेड कैसे हैं? क्या कर रही हैं अपनी कम्युनिटी के लिए, स्पेशली जेंडर बेस्ड वायलेंस के ख़िलाफ़?
I wish I could have done more, लेकिन हमारी कम्युनिटी के अंदर फ़िलहाल हमारी तरफ से बहुत लॉबिंग एफर्ट्स हुई हैं। हमने पुलिस को बहुत सेंसिटाइज करने की कोशिश की है और इसी सिलसिले के अंदर अभी हमारे तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स खुले हैं। सिंध के अंदर अभी तक एक डेस्क हमारा स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन पंजाब के अंदर तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स खुल चुके हैं। इस्लामाबाद के अंदर हमारा तहफ़्फ़ुज़ सेंटर मौजूद है। इस्लामाबाद के तहफ़्फ़ुज़ सेंटर के साथ हमारा एक सेफ़ सेंटर मौजूद है, सेफ़ हाउस, जहाँ पे अगर किसी ख्वाजा सरा को अपने घर वालों से या किसी गैंग से या दुश्मनों से भागना पड़े तो आप आके अपनी एफ आई आर भी दर्ज करा सकते हैं और आपको हम सेफ़ हाउसिंग भी दे सकते हैं। और ये गवर्नमेंट की तरफ से है
ये ये तहफ़्फ़ुज़ तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स के अंदर वो शेल्टर हाउसेस की तरह वहाँ पर स्टे कर सकते
और ये फेडरल के अंदर हुए हैं स्टार्ट। अभी पंजाब ने भी एफर्ट किया है और मेरे ख्याल से पंजाब के अंदर भी तहफ़्फ़ुज़ सेंटर्स की उन्होंने बात शुरू की है कि एटलीस्ट लाहौर के अंदर अब आपके पास डेजिग्नेटेड डेस्क हैं, पिंडी के अंदर एक डेजिग्नेटेड डेस्क है। तो वो ये समझते हैं कि ख्वाजा सरा का मर्डर होना ज़्यादा लाइकली है, ज़्यादा बड़ी प्रोबेबिलिटी है इनके लाइफस्टाइल की वजह से कि तुम्हें मार ही हम इसलिए रहे हैं, तशद्दुद ही हम तुम्हारे ऊपर इसलिए करें क्योंकि तुम ख्वाजा सरा हो, क्योंकि तुम खुसरे हो, तुम ये डिज़र्व करते हो।
जित, जितने हुकूक दिए जा रहे थे वो सब कुछ रुक गए।
Nothing, nobody is interested anymore. और वो जो हकूक दिए जा रहे थे वो सिर्फ सिविल राइट्स थी। हम भी जहाँ पहुँची हैं हमने बहुत बैरियर्स देखे हैं, नाइन्टी परसेंट बैरियर्स देखे हैं, लेकिन टेन परसेंट हमने सपोर्ट भी देखी है। वो बेचारी ग्यारह ग्यारह साल की उम्र में घर से भाग के आई हुई हैं, उनके पास सेक्स वर्क, डांस और बैगिंग के अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है।